हेलो फ्रेंडस सब्सक्राइब कीजिये हमारे बायोजी चेनल को और वेल आइकन दबाये हमारे सारे लेकस्छ वीडियो देखने के लिए हालो फ्रेंड्स हमने अपने पिछले वीडियो में आपको एलिमेंटरी कैनल की बकल केविटी के बारे में बताया था जुसमें हमने पैलेट टंग और टीट के बारे में बताया था आज हम आगे चलते हैं सेलिवरी ग्लेंड पे हमारी बकल केविटी में सेलिवरी ग्लेंड प आई जाती है एक पिर सलेवरी ग्लेंड जो कान के नीचे होती है पैरोटेट सलेवरी ग्लेंड और दूसरी जहां पे दो जो आपस में मिलते हैं वहां पे प्रेजेंट होती है सब मैग्जिलरी सलेवरी ग्लेंड या समेंडिबल सलेवरी ग्लेंड और तीसरे पिर सलेवरी ग् आईए देखे, ये है हमारी कान के नीचे पैरोटेट सेलेवरी ग्लेंड, जो आपके दोनों कान के नीचे होती है, एक एक पैरोटेट सेलेवरी ग्लेंड, ये सबसे बड़ी सेलेवरी ग्लेंड है, और ये ग्लेंड अपने अंदर बनने वाले सिक्रेशन को, मतलब सलाइवा क को extension duct के द्वारा बकल कैविटी में भेशती है यह आपके exocrine gland है exocrine gland का मतलब जो अपने अंदर बनने वाले secretion को पतली पतली tube के द्वारा target point पे पहुझाती है तो celery gland exocrine gland है जिसमें यह जो कान के नीजे है parotid salivary gland यह extension duct के द्वारा अपने saliva को बकल केविटी में भेशती है अपर जो के पास तो यह आपके अपर जो में जो वेस्टिव्यूल केविटी है हमने आपको बताया था जो लिप से कवर्ड है आगे लिप से और पीछे टीट से जिसमें short duration में हमारा food बेस्टोर रहता है तो वह केविटी वेस्टिव्यूल है और वेस्टिव्यूल में अपर जोब के पास यह extension duct खुलेगी और वह आपके पैरोटेट ग्लेंड का सीक्रेशन लाती है दूसरी है हमारी सब मैंडिबुलर या सममेक्जिलरी सेलेवरी ग्लेंड मैंने आपको बताया जहां पे दोनों जो मीट करते हैं मिलते हैं वहां पे एक प्यर आपके सेलेवरी ग्लेंड होती है सममेक्जिलरी ग्लेंड या सममेंडिबुलर ग्लेंड ये ग्लेंड आपके वार्टन डक्ट के दौरा तो सममेक्जिलरी ग्लेंड की जो डक्ट है वार्टन डक्ट है और वार्टन डक्ट के हैं वहाँ पे खुलती है वाटन सेलेवरी डक्थ तो यह आख के वाटन सेलेवरी डक्थ जो है समापसि रिग्लैंड का सिकरेशन लेकर आएगी और तीसरे पर होती है टंग के नीचे यह आख के नीचे की साइड होती है आपके sublingual salivary gland sublingual salivary gland जो टंग के नीचे होती है एक पेर sublingual salivary gland और ये छोटी छोटी डक्ट के दोआरा नीचे ही खुलती है इनकी डक्ट का नाम है duct of ribinus तो ये duct of ribinus के दोआरा अपने सिक्रेशन को बकल कैवटी में भेजती है तो ये थे आपके तीन पेर्ज salivary gland parotrid salivary gland सबसे बड़ी salivary gland है sub maxillary salivary gland medium size की है और सबसे छोटी salivary gland है sublingual salivary gland तो ये आपके जो parotrid salivary gland कान के नीचे वाली अकर इस gland में mumps virus का infection हो जाए तो mumps हो जाते है मंस जिसमें कान के नीचे फोल जाता है जिससे हम कंसुए भी कहते है तो ये कंसुए या mumps मंस virus के infection से होते है और किसमें infection हो रहा है parotrid salivary gland में फिर देखे आपके इनका जो secretion होता है इन gland का उससे हम saliva कहते हैं तो तीनों salivary gland के secretion को हम क्या बोलेंगे saliva डेली में लग बग आपके 1500 ml saliva का secretion होता है और इस saliva का जो pH है 6.8 होता है इस saliva में आपके 99.5% of water होता है और 0.5% में enzymes और mucus पाए जाते हैं तो देखिए इसमें कौन-कौन से enzyme है इसमें आपके एक होता है salivary amylase जिसे हम tylin भी कहते हैं salivary amylase या tylin जो food के संग आए starch का digestion करता है तो हमारी buccal cavity में 30% starch का digestion कौन करता है salivary amylase या फिर tylin साथ में इसमें lysogym enzyme है lysogym enzyme जो anti-vacterial enzyme है food के संग आए bacteria को destroy करेगा फिर आपके mucus होता है और ये mucus जो food को soft बनाने में help करेगा साथ में buccal cavity को lubricate भी करता है moist बनाता है फिर आपके hyo syne ये भी आपके anti-vacterial enzyme है तो इस तरीके से saliva में 99.5% water होता है और 0.5% में ये other enzymes और mucus है इसके रग कुछ ions भी होते हैं sodium ion, potassium ion, chloride ion और आपके carbonic ion साथ में saliva में आपके antibody immunoglovin A भी होती है और saliva में कुछ amount में urea और uric acid भी present होता है ये था अमारे पूरे saliva का content जिसमें इस saliva का 25% part parotid salivary gland के द्वारा secret होता है और 70% part sub maxillary gland के द्वारा secret होगा अब बचा 5% part जो sub lingual gland secret करते हैं मतला parotid वाली 25% part बना रही है 70% sub mandivular या sub maxillary gland और 5% sub lingual gland secret करते हैं तो ये आपका जो saliva है ये आपके food के digestion में help करेगा और ये saliva का secretion हमारे nervous system के excitement से होता है तो देखी कौन-कौन सी nerve कौन-कौन सी gland को जाती है ये आपके brain की cranial की 9th वाली जो nerve है वो parotid salivory gland में जाती है और 7th वाली nerve sub lingual और some maxillary salivory gland में जाती है 9th वाली parotid में और 7th वाली sub lingual और some maxillary salivory gland में जाती है और saliva के secretion को initiate करते हैं तो ये थी हमारी salivory gland और यह आपके saliva का secretion करते हैं, तो यहां तो हमने आपको gland के बारे में बताया, आगे के वीडियो में हम आपको पूरा explain करेंगे कि किस gland के secretion से food का digestion कैसे कैसे होता है, तो यह हमारी buckle cavity में celery gland हो गई, अब हम आगे बढ़ने हैं buckle cavity से, buckle cavity पीछे की ओर एक short tube like structure में खुलती है, जिसे हम कहते हैं pharynx, यह pharynx एक छोटी सी tube है, और जिसमें आपकी buckle cavity भी खुलती है और nasal cavity भी, तो इस तरीके से pharynx में buckle cavity खुलती है, औरो pharynx opening के दौरा, साथ में nasal cavity खुलती है, नेजो pharynx opening के दौरा, इसका मतलब pharynx is the common path for food and air, तो buckle cavity से food भी इसमें जाएगा और nasal cavity से air भी जाएगी, और हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था, औरो pharynx और nasal pharynx के बीच में एक curtain like structure होता है, जिसे हम कहते हैं यूवला या वैलम पलेटी, जिस समय हम food काने वाला निगलते हैं, उस समय यूवला उपर होके nasal pharynx की opening को बन कर देता है, जिससे food हमारा नीचे food pipe में आ जाए, नाक से बाहर ना आए, तो ये हमारे pharynx की उपर की दो opening, तो pharynx हमारा नीचे की ओर दो tube like structure में खुलता है, जिसमें आगे वाली होती है wind pipe, और पीछे वाली होती है food pipe, wind pipe को हम trachea भी कहते हैं और food pipe को हम esophagus कहते हैं, wind pipe में ये glottis opening के दोरा खुलता है, और food pipe में ये gullet के दोरा खुलता है, मतलब pharynx wind pipe में जो खुलता है, वो opening का नाम है glottis, जिसके उपर एक leaf like धक्कन होता है, leaf like lid होता है, जिसे हम epiglottis कहते हैं, और food pipe में ये जिस opening के दोरा खुलता है, उसे हम gullet कहते हैं, जब pharynx से food आपके food pipe में जाता है, तो epiglottis, glottis को cover कर देता है, जिससे कोई भी food particle wind pipe में ना जाए, इन केस, कभी ये अगर epiglottis खुला रह जाए, तो food का कोई particle, अगर wind pipe में चला जाता है, तो उसे बहार निकालने के लिए ठसका आता है, तो वो reflex action होता है, जिससे food particle बहार आ जाए, और अगर food particle बहार आ जाता है, तब तो वैडन, अगर किसी कारण से, वो food particle wind pipe से बहार ना आ पाए, तो at a time death हो जाती है, तो इसी लिए कहते हैं, खाते समय बोलना हसना नहीं चाहिए, जिससे epiglottis, glottis को बंद किये रहे, और food particle आपके wind pipe में ना चाहिए, तो इस तरीके से ये हुआ हमारा pharynx, so pharynx is a common path for food and air, तो यहाँ पे हमें पढ़ना है, आपके food pipe, pharynx gallet के दौरा food pipe में खुलती है, food pipe जिसे हम isophagus भी कहते हैं, isophagus केवल आपके food के लिए पाग का काम करता है, जो आपके एक persistilatic moment के दौरा food को नीचे इस टमक में पहुचाता है, मतलब आपके isophagus में persistilatic moment होता है, persistilatic moment मतलब food के ऊपर ये आपके food सिकुड़ेगा, जिसे food आगे बढ़ेगा, तो इस तरीके से ये आपके food को आगे बढ़ाता चला जाएगा, इसे कहते हैं persistilatic moment, और food हमारा नीचे आपके isophagus से होता हुआ, इस चमक में आजाएगा, ये जो आपके food पाइपर इसो फेगस हमारे ये डायफरॉम होता है, थोरे सिक और abdomen cavity के बीच में डायफरॉम पाये जाता है, muscles का बना सैप्टा ये डायफरॉम है, इसे airtight penetrate करके ये इस चमक में खुलता है, जहाँ पर ये इसे airtight penetrate करता है, वो opening कहलाती है, high test, ये आपके high test में airtight penetrate करेगा, और फिर आपके नीचे abdomen में आके, ये किस में खुलेगा? इस चमक में. ये समक में खुलने से पहले थोड़ा सा blunt हो जाता है, घूम जाता है, जिससे की food आपके वापस लोट के ना जाए. तो ये थी हमारी isophagus, जो कि आपके diaphragm को penetrate करके किस में खुलेगी? स्टमक में. तो इस वीडियो में आपने देखा हमारी elementary कैनल का, जो है salivary gland, pharynx and isophagus. आगे की वीडियो में हम चलेंगे, इस चमक और intestine के बारे में जानेंगे, और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है, तो प्लीज इसे like करें, share करें,